पूरा उत्तर भारत लू की चपेट में है। इस भीषण गर्मी से हर कोई परेशान है। Vishnu Purana में गर्मी को लेकर भविष्यवाणी की गई है। Vishnu Purana के अनुसार बढ़ती भीषण गर्मी pralaya का संकेत भी है। इसके अलावा गर्मी के बढ़ते प्रकोप के बारे में Vishnu Purana में कई चौंकाने वाली बातें भी लिखी गई हैं। Vishnu Purana के अनुसार जब एक Chaturyuga बीतने पर पृथ्वी क्षीणप्राय हो जाती है तो एक सौ वर्षों तक सूखा पड़ने लग जाता है। इसका असर पूरे संसार पर पड़ता है। पृथ्वी की उर्वरक क्षमता समाप्त हो जाती है, जिससे फसलें नष्ट होने लग जाती है। प्राणी सजीव होकर भी निर्जीव होने लगते हैं। उनकी शारीरिक शक्ति कम होने लग जाती है। भीषण गर्मी से चारों तरफ सूखा सूखा ही दिखाई देता है। पानी की कमी होने लगती है और त्वचा भी सूख जाती है। Vishnu Purana के अनुसार जब पृथ्वी भीषण गर्मी से जूझ रही होती है तो यह pralaya का संकेत भी है। तब भगवान विष्णु सूर्य की सातों किरणों में स्थित होकर संपूर्ण जल को खुद में सोख लेते हैं और समुद्र, नदियों, पर्वतीय क्षेत्रों से नमी और जल पूरी तरह से सोख लेते हैं। तब भगवान के प्रभाव से जलपान से युक्त होकर वे सातों सूर्य रश्मियां सात सूर्य बन जाती हैं। पृथ्वी पर भीषण गर्मी जनजीवन के अंत का भी संकेत है। उस समय ऊपर नीचे सब ओर तेज प्रकाश होता है, क्योंकि सातों सूर्य किरणें भूलोक से लेकर पाताल तक संपूर्ण त्रिलोकी को भस्म कर डालते हैं। पूरी दुनिया, नदी, पहाड़, वन सब सपाट होकर समाप्त हो जाते हैं। पृथ्वी किसी कछुए की पीठ की तरह कठोर हो जाती है। इस तरह भीषण गर्मी धरती के अंत का संकेत भी है। Vishnu Purana के अनुसार गर्मी और फिर सूखे की स्थिति से जूझते हुए पृथ्वी pralaya की तरफ बढ़ रही है।